नमस्ते भारत, आप देख रहे हैं WH NEWS, मैं हूं विजय खवसे। अ, मेरे साथ में आज नागपूर में खास मेहमान है, अ, कोई परिचित के मोहताज नहीं है, पूरा भारत उन्हें जाता है, भारत भर वो घूमते हैं। अ, चुनाव का दौरा रहे, रहे या, अ, किसी और विषय पे वो बात करते हैं। मेरे साथ में news 24 के राजीव रंजन सर है, वो नागपूर के दौरे में आए हैं और समूचा महाराष्ट्र वो भ्रमण कर रहे हैं। अ, सर, मेरे, अ, WH NEWS पे आपका स्वागत है सर।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको।
सर, बहुत मेहनत करते हैं आप, हम देखते हैं पूरा भारत आप घूमते हो, क्या कहाँ से इतनी एनर्जी आपको मिलती है?
<laughs> ये सवाल तो आ, किसी और
क्योंकि हम भी लेंगे एनर्जी आपसे।
नहीं। देखिए, मैं ये आपकी बात सही है कि लोग कहते हैं कि मैं मेहनत ज़्यादा करता हूँ और पिछले 23, 24, 25 वर्षों से मैं पत्रकारिता में हूँ, तो मेरी उम्र भी अब उतनी नहीं है और मैं उतना यंग भी नहीं हूँ, लेकिन पैशन अगर आपको हो, अगर आपका जो जज्बा है, जो जो आपकी दिलचस्पी है, अगर वही काम आप करते हैं तो आप थकते नहीं हैं और आप उसी के 24 घंटे उसमें आप देखिए मेरी क्या है, मैं कितनी मेहनत करता हूँ।
बिल्कुल, वही तो। हम्म, हम्म, हम्म।
80 साल से ज़्यादा उम्र हो चुकी है अमिताभ बच्चन की, वो इस उम्र में इतना काम और इतनी एनर्जी के साथ उनके शो आप देखते हैं, कितनी एनर्जी से भरे हुए उनकी एंट्री जब होती है तो कितनी एनर्जी से भरे होते हैं। अभी मैं एक इंटरव्यू देख रहा था आज रात को या सुबह ही देख रहा था, अनुपम खेर की एक नई फिल्म आने वाली है, तो उसमें वो सिक्स बता रहे हैं कि 68 इयर्स मतलब 68 साल की उम्र में फिल्म में काम करने के लिए उन्होंने स्विमिंग सीखी, 40 किलोमीटर साइकिल चलाई, 10 किलोमीटर रनिंग की। तो आप एक से एक काम करने वाले लोग हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देखिए कितनी मेहनत करते हैं।
शरद पवार जी हमारे महाराष्ट्र के
शरद पवार बताइए, उनको तो 20 साल पहले जानलेवा बीमारी हुई थी, उस उस बीमारी का नाम सुन के ही आधे लोग सकते में आ जाते हैं।
बीमारी हुई। तो बराबर, मेरा वो सवाल
लेकिन शरद पवार इस उम्र तक, तो क्या है, पैशन है ना, इन लोगों में पैशन है।
हाँ। नहीं, नहीं, निश्चित रूप से आप जैसे लोगों की प्रेरणा जो है, अ, और युवा लोगों ने भी लेना चाहिए, युवा, अ, जो पत्रकार है वो, वो लेना चाहिए।
अरे मैं तो छोटा आदमी हूँ, मैं तो कितने बड़े बड़े लोगों को बता दिया जो दुनिया में नाम कर रहे हैं, तो वो कितनी मेहनत कर रहे हैं।
आज का सब नहीं, नहीं,
और दूसरी बात है, देखिए हम लोग बहुत सामान्य और
बिल्कुल,
पारिवारिक पृष्ठभूमि से आए हैं। ऊपर वाले का और जनता का और लोगों का ये आशीर्वाद है और ये कुछ न कुछ हमारे पर रहमत है जो इतना आप मुझसे मिलने के लिए आए, लोग इतना जानते पहचानते प्यार करते हैं। मैं अकेला गाड़ी में घूमता हूँ एक कैमरा कैमरामैन के साथ, तो ये मौका भी अगर ईश्वर ने दिया है तो इसके लिए हम उसके भी शुक्रगुजार हैं।
बिल्कुल,
और जहाँ तक बात मैंने कहा कि अगर आपकी दिलचस्पी जो काम करने में, तो अगर आप नौकरी की तरह आप करेंगे तो ये मैं नौकरी नहीं कर रहा।
हाँ, बिल्कुल, वो दिलचस्पी होना चाहिए।
मैं बिना महाराष्ट्र आए भी मेरी नौकरी पर ऐसा कोई खतरा नहीं है। बहुत सारे लोग स्टूडियो में बैठ के एयर कंडीशन शो कर रहे हैं और काफ़ी पॉपुलर भी है, उसमें कोई मेहनत नहीं, एक बूंद पसीना नहीं गिरना है। हम तो रोज तीन चार घंटे ट्रेवल करते हैं और गर्मी में, बरसात में और हर तरफ़ घूमते रहते हैं। मुझे अच्छा लगता है लोगों को जानने का। बताइए, अगर मैं नागपुर नहीं आता तो आपसे कैसे मिलता?
बिल्कुल, ये मुलाकात नहीं होती, बराबर।
तो यही है, और सबको मेहनत करेंगे तो परिणाम अच्छा होगा, हमें ये
निश्चित रूप से। और भी हमने एक आप में एक बात देखी है, मैं तो लगातार आपकी वीडियो देखते रहता हूँ और आपसे भी सीखते रहता हूँ और आप लोगों से मिलते हैं और लोगों से उनकी बात निकालते हैं, उनके मन की बात निकालते हैं, माहौल क्या है के माध्यम से, तो वो बहुत बड़ी अच्छी बात है।
अच्छा, बहुत शुक्रिया।
मगर हम देखते हैं जो टीवी आजकल की टीवी चैनल जो है वो लगातार जो है हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम की बात करते आते हैं। ये कुछ समाज के लिए कितना घातक हो सकता है ये हिंदू मुस्लिम? आपके डिबेट्स में हमने कभी ऐसा देखा नहीं है, मगर टीवी चैनल लगातार डिबेट्स में हिंदू मुस्लिम करते रहते, ये कितना गंभीर है?
देखिए, ये तो पॉलिटिक्स ही हो गई ऐसी, राजनीति ऐसी हो गई। तो जब राजनीति, जब नेता ऐसी बात करेंगे इन इश्यूज, आपको याद होगा महाराष्ट्र में कितने विधायकों की सदस्यता चली गई थी इस आधार पर कि उन्होंने धर्म के नाम पर वोट मांगा, आपको याद है?
बराबर।
गया, और फिर बाद में वो मामला सुप्रीम कोर्ट में गया और उसी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने ये माना राम जेठमलानी का तर्क कि हिंदू कोई धर्म नहीं है, वे ऑफ लाइफ है, ये जिंदगी जीने का तरीका है।
सुप्रीम कोर्ट में गया, तरीका है।
क्योंकि धर्म के लिए जो चीजें हैं वो हिंदू धर्म में नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का ये कहना था और राम जेठमलानी का तर्क भी था कि धर्म होने के लिए एक ईश्वर होना चाहिए, एक किताब होनी चाहिए। तो ऐसा तो हिंदू धर्म में यहाँ तो न जाने कितने करोड़ देवी देवता है और कोई एक किताब हमारी नहीं। तो कहने का मतलब ये कि पॉलिटिक्स में जब ये चीजें आ गई तो वो जर्नलिज्म में भी उस पर डिबेट होने लगती है और वो उसी वो, वो चाहते भी हैं जो इसकी बात करते हैं, जो जो चाहता वो चाहता उसी पर डिबेट हो। तो हम उसके ट्रैप में न फंसे।
हाँ, ये
हमारा ये कहना है कि हिंदू मुसल, अच्छा इस देश में 20 करोड़ मुसलमान हैं, ठीक है, क्या सारी फसाद, सारी परेशानियों का, सारी चीज की जड़ वही मुसलमान है?
बिल्कुल।
अगर अब मैं कहता हूं चलो छोड़ दो, 20 करोड़ मुसलमानों को बोरे में बंद कर देते हैं और उनको समंदर में फेंक देते हैं, एक मैं कल्पना कह रहा हूं, तो अगला चुनाव किस मुद्दे पर होगा?
हाँ, एग्जाम्पल, हाँ, कल्पना है, वही तो।
अरे हर चुनाव में आप हिंदू मुसलमान, और उससे कुछ होता नहीं।
हम्म।
बीजेपी की सरकार आने से इस देश के मुसलमानों का कोई ऐसा नहीं हो गया, या योगी आदित्यनाथ की सरकार आ गई तो वो उत्तर प्रदेश में या मुसलमानों को सुविधाएं नहीं मिली, अनाज उनको नहीं मिल रहा है, शौचालय उनको नहीं मिल रहा, ऐसा नहीं है। लेकिन वोट के लिए, खाली वोट के लिए सरकार बनाने के लिए ये बातें होती है। मीडिया में इसकी चर्चा होती है ना, तो देखिए हम लोगों ने पढ़ा है और हम पढ़ते लिखते रहे। हमने, आप कभी भी किताबें निकालेंगे भाई अपने को ज्ञान के जो साधन है, पढ़ना है, सुनना है, जब तो आपको पुराने जमाने से लेके और अभी तक जिन लोगों ने समाज को दशा दिशा दी है, चाहे वो नेता रहे हो, चाहे वो किसी भी विचारधारा के लोग रहे हो, उनमें से सर्वाधिक लोग की पृष्ठभूमि आप देखेंगे तो या तो वो पत्रकार थे और नहीं तो वो वकील थे।
हम्म, हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बेहतर है। बिल्कुल।
ठीक है, बाला साहब ठाकरे यहीं के हैं, आ, उनको देवत्व कहते हैं, देवता की तरह लोग मानते हैं, शिव सैनिक तो मानते ही।
कहते हैं।
बाला साहब ठाकरे क्या थे? उन्होंने तो कार्टून से कार्टूनिस्ट थे, फिर उसके बाद उन्होंने अखबार निकालना शुरू किया, फिर सामना के जरिए अपनी बातें कहने शुरू की।
कार्टूनिस्ट थे।
पत्रकार में ही वो ताकत है, कलम में वो ताकत है, वकील में वो ताकत है। ये समाज को दशा दिशा, अटल बिहारी वाजपेयी पत्रकार थे। अब ज्यादातर को देखेंगे तो जिन बाबा साहब, सब लोग या तो वकील या तो पत्रकार, यही समाज को दशा दिशा दे, तो उनसे आप सीखते हैं।
बाबा साहब आम्बेडकर भी पत्रकार।
बाबा साहब अंबेडकर की किताबें पढ़ करके आपको एक अटल जी की किताबें, गीतों गीतों की या उनकी किताबों को पढ़ेंगे, दामोदर वीर दामोदर सावरकर से आप मी वीर कहें या माफी वीर कहें, मगर उनकी किताबों से एक, एक, एक दृष्टिकोण तो आपको मिलेगा। आज के जो पत्रकार हैं वो आने वाली पीढ़ियों को कौन सा दृष्टिकोण दे रहे हैं? अगर एक 18 से 24 साल का बच्चा टेलीविजन चैनल देखना छोड़ दिया तो क्यों छोड़ दिया?
हम्म।
क्योंकि उसको इंफॉर्मेशन तो कुछ मिली नहीं।
नहीं मिल रही हाँ।
एक एक दो दो घंटे वो बैठा रह रहा है और खाली नहीं नहीं आप बोलिए, नहीं नहीं आप बोलिए, तो उससे आप अच्छा, किसी भी आदमी को जो टीवी देखने आ रहा है, न्यूज चैनल की जिम्मेदारी क्या है?
हम्म।
हमारी जिम्मेदारी है कि हम लोगों को इन्फॉर्म करें, एजुकेट करें।
हाँ इन्फॉर्म करें बिल्कुल।
हमारे प्रोग्राम से लोगों को कुछ नई जानकारी मिलनी चाहिए, नई इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए और थोड़ा इंटरटेनमेंट भी हो। ऐसा ना आप जानकार जानकारी ना देने लगे कि वो आदमी बोझल हो सो ही जाए आपका प्रोग्राम देखते देखते, ऐसा भी नहीं होना चाहिए।
एंटरटेनमेंट भी ज़रिए बड़ी
तो इंटरटेनमेंट हो, इंफॉर्मेशन हो,
एंटरटेनमेंट से भी समाज प्रबोधन हो।
बिल्कुल है। इंटरटेनमेंट इंडस्ट्री क्या कर रही है? समाज को संदेश फिल्में नहीं देती क्या?
देती है देती है।
एक से एक फिल्में आई हैं जो समाज को संदेश, मैंने अभी एक फिल्म का जिक्र किया अनुपम खेर जी की, वो वो फिल्म जिस थीम पे बन रही है, साठ साल के ऊपर के लोग, पैंसठ साल के ऊपर के लोग वो देखेंगे, भाई आप एज ए ह्यूमन बीइंग पैदा हुए हैं तो केवल बच्चों को पालने के लिए और परिवार पालने के लिए और पढ़ाने के लिए और फिर आपकी जिम्मेदारी खत्म। अरे आप भी जिंदगी में कुछ अचीव करेंगे ना, आपने अपनी जिंदगी में क्या अचीव किया ये भी इंपॉर्टेंट है। केवल परिवार ये तो हमारी जिम्मेदारी है, वो तो करना ही है। तो हमारा ये कहना है कि ये जो जिम्मेदारी है मीडिया की, इतना सवाल उसकी इंटीग्रिटी पर उठा है। और देखिए आप एक चैनल, आप WH NEWS एक चैनल आपने भी खोल लिया, आपको भी लोग देख रहे हैं, आप अपनी क्यों सोशल मीडिया का इतना इंपॉर्टेंस बढ़ गया?
डब्ल्यू एच न्यूज़ हमारा। हाँ हाँ मैं भी मैं वो वही सवाल पे आ रहा था कि प्रिंट मीडिया के बाद अपना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अब डिजिटल मीडिया आ गया। इसका भी क्या इम्पैक्ट है?
इसमें यह है सबसे बड़ा, सोशल मीडिया पर आप आप उसको बाध्य नहीं कर रहे हैं,
हम्म।
आप उसको कंपेल नहीं कर रहे हैं कि आप यही देखिए, वो वॉलंटरीली उसकी इच्छा है, जिसको चाहे उसको देखे, तो उसको जो अच्छा लगता है वो उसको देखता है।
हम्म। इच्छा है। देखे।
टेलीविजन चैनल आपने खोल दिया, कोई चैनल लगाया, तो हम इस कमरे में चार लोग बैठे हैं, चारों बाध्य हैं वही देखा जाए।
बैठे हैं।
अगर रिमोट को हम किनारे रख दें और टीवी पे जो चल, तो चारों को वही देखना पड़ेगा और वो जो बोल रहा है वही सुनना पड़ेगा।
हम्म, तो वो वही देखना पड़ेगा। वही देखना पड़ेगा। वो सुनना पड़ेगा, बराबर है।
तो और उसमें भाई बहुत सारे गांव में आप देखिए फ्री टू एयर चैनल है, जो फ्री टू एयर है जिसका पैसा नहीं लगता है, वो एंटीना लगा के डीडी वाला डीटीएच, तो उस पे जितने चैनल आ रहे हैं, एक गांव में बैठा किसान वही देखेगा ना, उसके पास विकल्प तो है नहीं।
हम्म, पैसा नहीं लगता। विकल्प, विकल्प नहीं है।
ये मोबाइल स्मार्टफोन ने आपको विकल्प दे दिया।
बहुत बड़ी विकल्प, विकल्प दे दी।
आप गांव में बैठे हैं, आपको लग रहा है यार टीवी में ये मेरे मन का नहीं, आपने उसमें खोलना शुरू किया, अच्छा एआई है ही, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जैसे ही आपने कोई एक वीडियो अपने पसंद का देखा, दो बार देखा, तीसरी बार आप यूट्यूब खोलेंगे तो वैसा ही वीडियो आएगा।
हाँ, ये यही आया है। वो आएगा।
अगर आप प्रवचन सुनेंगे, संगीत सुनेंगे तो संगीत के वीडियो आने लगेंगे, और धार्मिक प्रवचन सुनेंगे तो उसके वीडियो आने लगेंगे।
एल्गोरिथम सेट कर दिया, ऐसा सेट कर दिया,
एल्गोरिदम ऐसा सेट किया हुआ है, तो जो लोग को जो पसंद है वो देखते हैं।
पसंद है वो देते हैं।
अब वो इतनी मात्रा में देखने लगे हैं कि धीरे धीरे सोशल मीडिया ने नेशनल मतलब जो मेन स्ट्रीम मीडिया है,
तो ज्यादातर कहा जाता है कि सोशल मीडिया में फेक नैरेटिव पसराया जाता है, उसको गंभीरता से लोग चलाते नहीं है। ये भी बात थोड़ा सामने गंभीर बात, बात, बात है कि जो भी सोशल मीडिया चलाते हैं उनके लिए सर क्या कहेंगे आप, क्या बताएंगे थोड़ा?
अब बिल्कुल है, बिल्कुल है। देखिए, मैं मेरा ही कोई एक इंटरव्यू लेके गया, मैं बता रहा हूं आपको ईमानदारी, आप मैं किसी को मना नहीं करता। आ, अब मैं
नहीं, बराबर, आपका भी धन्यवाद मुलाकात देने के लिए।
नहीं, आप आए, आप आए मुझसे मिलने के लिए, आपने कहा तो मैंने कहा ठीक है, मेरा ऐसा पाँच दस मिनट में कोई जाता नहीं, लेकिन मैं कोई आए, शायद वो देखे भी, उन्होंने जाकर के थंबनेल क्या लगाया, आईपीएस से पत्रकार बनने की कहानी।
हम्म,
आईपीएस से मेरा कोई लेना देना नहीं, कोई मतलब नहीं। मेरे जैसे लाखों करोड़ों लोग सिविल सर्विसेज एग्जाम में अपीयर होते हैं, मैं भी अपीयर हुआ। मैंने ये कहा कि हम पढ़ाई लिखाई में तैयारी करते थे, सबको कई बार कहा है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते थे, उधर नहीं हुआ तो हम पत्रकार बन गए, सिंपल सी बात। वो आईपीएस से पत्रकार।
हम्म,
अब मैंने, मुझे किसी ने भेजा कि ये क्या है, मुझे देख के बड़ा अटपटा लगा। मैंने उनको फोन किया कि भैया ये क्या, ये क्या कर दिया, तो बोला सर इस थंबनेल से चल जाएगा, कुछ कुछ चल जाएगा, कुछ सब्सक्राइबर आ जाएंगे, कुछ व्यूज आ जाएंगे, सर रहने दीजिए।
क्या है चलाने के लिए है, ये भी गलत बात है।
मैंने कहा भाई तुम्हारी प्रॉपर्टी है, तुम मेरे पास आए तो मैंने ऐसा कुछ कहा नहीं। तो लो-, लोगों ने मुझे फोन किया कि यार इस, ये ऐसा क्यों लिखा। मैं जैसा हूं वैसा दिखता हूं, जैसा है वैसा दिखाता हूं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं इस तरह की चीजों में, तो अब आप बताइए, अगर सोशल मीडिया पे आप मेरे से बात कर रहे हैं और जाके आप थंबनेल कुछ ऐसा लगा दें, कि राजीव रंजन क्यों पकड़े गए।
हम्म।
तो हमने जब राजीव रंजन को पकड़ा तो आप लगा सकते हैं, तो और उसमें मेरा फोटो लगा दी।
तो फिर अपनी खबर चलने के लिए
तो क्या है सोशल मीडिया की जो दिक्कत है, एक तो कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। आप अगर कुछ भी गलत सही बोल रहे हैं तो आपके खिलाफ क्या एक्शन होगा और आपका क्या नुकसान हो जाएगा।
हाँ।
मैं चैनल में अगर काम करता हूं, मैं अगर वहां पे कोई चीज गड़बड़ बोलूंगा तो मेरी नौकरी जा सकती है, मैं सस्पेंड हो सकता हूं, मैं निकाला जा सकता हूं, और मेरे पूरे करियर के लिए वो बात गड़बड़ हो जाएगी कि एक पत्रकार था जिसने गलत तरह से फैक्ट को पेश किया और इसलिए उसकी नौकरी चली गई, या वो जानबूझ के मिलावट किया था खबरों में।
बिल्कुल।
तो ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है।
रिस्पॉन्सिबिलिटी
सोशल मीडिया आप ही मालिक हैं, आप ही का चैनल है, आपने लगाया कैमरा, बक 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 कुछ भी बोल दिया। अब वो तथ्यात्मक रूप से कितना सही है कितना नहीं है, इस बात का ख्याल करना चाहिए।
सही है।
और जर्नलिस्ट, सिटीजन जर्नलिस्ट कहते हैं ना, हर आदमी अब जर्नलिस्ट हो गया, तो उसको उसकी गंभीरता का भी ख्याल करना चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बराबर।
ये नहीं, और मैं ये नहीं मानता कि बहुत सतही चीजों को दिखा के सोशल मीडिया पे दूसरे को गाली देकर के आप बड़े बन जाएंगे, नहीं हो सकते आप। आपको अपना काम थोड़ा अलग तरीके से करना पड़ेगा और फैक्चुअली सही होना चाहिए।
करना पड़ेगा। चलो सर, एक आखिरी सवाल, आपको भी बहुत आपका कीमती समय है और आपको यवतमाल जाना है। अब पूरा महाराष्ट्र का दौरा कर रहे हैं, विधानसभा जो है पूरे विधानसभा क्षेत्र में आप घूम रहे, क्या माहौल है?
अब आप तो हमसे ज्यादा नागपुर में ही आप बता दीजिए, कुछ सीटों को छोड़ करके आ, तो कंफर्म है कि devendrafadnavis जीत जाएंगे।
नहीं, वो तो कंफर्म है।
हाँ, तो कुछ जीत सीटों को छोड़ के आपके नागपूर में ही तीन चार सीटें ऐसी हैं जिसमें अपक्ष के लोग खड़े हो गए। शिवसेना uddhavthackeray ने टिकट दिया, कांग्रेस के मंत्री लड़ रहे हैं जो कांग्रेस में।
मंत्री लड़ रहे, रामटेक से लड़ रहे हैं,
तो अब बताइए अगर वो मजबूती से लड़ गए तो जायसवाल साहब तो वैसे ही मजबूत है, आशीष जी, तो वो ये दोनों लड़ गए तो उनका रास्ता और आसान हो जाएगा।
मजबूत है।
इसी तरह से कहीं कहीं महायुति में है कि बीजेपी का कैंडिडेट लड़ रहा है, बीजेपी का कैंडिडेट फोटो लगा के मोदी जी का सबका पार्टी से निकाल दिया गया तो भी लड़ रहा है, तो वो वहां पे महागठबंधन को फायदा होगा। और जहां तक मुझे लगता है कि अभी मनोज जरांगे पाटिल ने भी कुछ पत्ता खोला नहीं है, अभी इलेक्शन बाकी है, तो जहां तक मुझे लगता है कि आ, उनके बाद, क्योंकि मराठवाड़ा और विदर्भ दो जगह बीजेपी को बहुत झटका लगा लोकसभा में, तो इस बार मराठवाड़ा में बहुत कुछ मनोज जरांगे पाटिल वैसा करते हैं कि नहीं करते हैं।
हम्म, बोला नहीं है बिल्कुल।
और दूसरे विदर्भ में बीजेपी ने अपनी जमीन बचाने की बहुत कोशिश भी की है।
कोशिश चल
इधर डेढ़ दो महीने में आपने देखा होगा प्रधानमंत्री अमित शाह और नितिन गडकरी भी लगातार इधर ही बैठे हुए हैं, devendrafadnavis की तो पूरी मेहनत है ही।
संघ भी कूदे है।
संघ पूरा संघ पूरा का पूरा विदर्भ में हाँ लगा हुआ है।
पूरा पीछे लगा है इधर।
लेकिन अब लगातार लगते तो सब लोग सब जगह है, लेकिन परिणाम उस तरह से नहीं आते। तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी बड़ा गड्ढ मड लग रहा है, पता नहीं चल रहा।
हाँ, ये बात बता।
अजीत पवार के भी कैंडिडेट लड़ रहे हैं, महागठबंधन महायुति जहाँ लड़ रही है। अब बताइए वो जो नवाब मलिक हैं, अब वो वहाँ वहाँ उस सीट पर एक तरफ अबू हाशिम आजमी है, उधर नवाब मलिक है, उधर महागठबंधन का भी कैंडिडेट है, महायुति का भी कैंडिडेट है।
हम्म। आदमी है खिचड़ी है सब खिचड़ी।
तो कौन जीतेगा कैसे बताया जाए?
हम्म।
और सबसे बड़ी बात है, आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, महाराष्ट्र की बिल्कुल गांव की जनता भी जानती है कि जीतने के बाद कि कौन किधर जाएगा इसकी गारंटी नहीं, इसकी गारंटी नहीं है।
कौन किधर जाएगा इसका भी गारंटी नहीं है। तो इसमें भी मतदाता थोड़ा संभ्रमित है, चुन चुन के वोट करेंगे।
तो इसीलिए हमको लग रहा है कि वो कॉन्स्टिट्यूएंसी वाइज वोटिंग होगी।
हम्म।
उस कॉन्स्टिट्यूएंसी का कौन नेता अच्छा है, उसकी क्या पकड़ है, वो चुनाव के दिन चुनाव कैसा लड़ रहा है, ये बहुत कुछ
यहाँ पर तो आप लाडली बहनी सो भी बहना सो भी मिले होंगे, तो उनका क्या ऐसा रूप दिखा है लाडली बहनी होगा?
निश्चित तौर पर उसका असर होगा। अगर लाडकी बहना योजना नहीं होती तो महायुति इलेक्शन में खड़ी नहीं हो पाती। एक बहुत बड़ा खड़ा होने का आसरा जो है,
आसरा जो है
कई बार होता है ना जिसे मंच पे नेता चढ़ना चाहता है लेकिन भीड़ ज्यादा है, वो गिरने लगता है, चढ़ नहीं पाता, फिसलता रहता है।
भीड़ जाता है।
महायुति की स्थिति ऐसी थी। फिर पीछे से नेता के सपोर्टर हाथ दे के ऐसे खड़ा कर देते हैं, फिर वो मंच में बीच में आ जाता है। तो महायुति को लाड़की बहना योजना ने ऐसे ही मंच पे ले आके खड़ा कर दिया है।
किसानों को मिले होंगे आप, किसानों की क्या राय है यहाँ पर? मैं भी मिला हूँ किसानों से।
देखिए, महाराष्ट्र का पिछला चुनाव तो प्याज पे हुआ था, बहुत बड़ा मैटर था प्याज।
प्याज पे और
इस बार जो सोयाबीन की फसल में उनको पैसा नहीं मिल रहा है, और देखो अभी उनको मिल रहा है बत्तीस सौ, चौंतीस सौ, छत्तीस सौ, छत्तीस सौ तक जो मैंने देखा, चार हजार से कम पे उनका नुकसान है।
फसल है पैंतीस सौ ज्यादा ज्यादा। हम्म।
अब बताइए, जो पार्टियां सत्ता में है वो कह रही हैं हम, हम सोयाबीन का अब छह हजार देंगे, और महागठबंधन वाले कह रहे हैं अब सात हजार देंगे। अरे जब दोगे अभी जो मिलना है तो किसानों को तो फसल के उपज,
सोयाबीन सस्ता और तेल महंगा हो गया है,
हाँ देख लीजिए, तो वो सोयाबीन, कपास, ये सब के किसानों में थोड़ी नाराजगी तो है, और खास करके ये सीजन है, उनको पैसा अब मिलना है।
नाराजगी है।
तो पंद्रह, उसी घर में पंद्रह सौ रुपए लड़की के भी आए हैं, और उसी घर में कपास में चार हजार रुपए लागत पे बत्तीस चौंतीस सौ की कपास भी बिक रही है। तो दिलचस्प होगा कि वो घर वाले किधर जाएंगे।
युवाओं से भी मिले होंगे ना सर आप, युवाओं का क्या रुख रहेंगे?
यही तो सबसे बड़ी इस देश की त्रासदी है। मतलब सबसे जो खराब चीज मुझे लगती है कि मैं 20, 22, 25, 26, 28 साल का लड़का, चाहे मुंबई में हो चाहे पुणे में हो, ये इतने पढ़ाई के सेंटर हैं, और उन बच्चों से जब बात करता हमको कोई इंटरेस्ट नहीं है पॉलिटिक्स, हमको कोई लेना देना।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। कोई इंटरेस्ट
ये सबसे बड़ी आ, आ, दिक्कत है कि उनको ना पॉलिसीज के बारे में पता है, उनको लगता है कि नेतागिरी और सरकार से हमारा क्या लेना है।
हाँ।
उन्हें कुछ नहीं मालूम कि जिस तुम कॉलेज में पढ़ रहे हो ये भी सरकार के फैसले से ही बना हुआ है और बड़ा, और जो तुम नौकरी करोगे आगे बढ़ के।
फैसले से बना हुआ है।
अच्छा बताइए, अभी कोई सरकार आ जाए वो महाराष्ट्र में वो कह दे कि अब हम निजी क्षेत्र में आरक्षण देंगे, उसका असर पड़ेगा युवाओं पे कि नहीं पड़ेगा?
आरक्षण है। बिल्कुल पड़ेगा।
कुछ पे सकारात्मक, कुछ पे नकारात्मक पड़ेगा कि नहीं? लेकिन देश की युवा पीढ़ी को कोई मतलब ही नहीं है। वो व्हाट्सएप, फोन पर, इंस्टा, इसी में ज्यादातर लोग लगे हुए हैं।
मोबाइल पे लगे रहते हैं। ये गंभीर बात हो, हो सकती है युवा पीढ़ी अगर ऐसी चलती है तो, क्योंकि आगे की ये जो भविष्य है देश का युवा है।
देख लीजिए दुनिया के कुछ मुल्क 16-17 साल से नीचे के सोशल मीडिया यूज पर और स्मार्टफोन के यूज पर रोक लगाने जा रहे हैं, रोक लगा भी दी है एक दो देशों ने। ये तो बहुत मुश्किल चीज है ही। इससे आपको इसमें अच्छा, इसमें गंदगियां भी भरी हुई हैं। जितने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म है, अगर जो प्लेटफॉर्म पहले अच्छे थे जिनकी वजह से लोग उस प्लेटफॉर्म पे जाते थे, आज उस वो, मैं कभी-कभी, मैं तो बहुत कम रहता हूँ सोशल मीडिया पर, कभी-कभी मैं उसमें खोलता हूँ तो जो जितने ट्वीट होते हैं ट्विटर पे, एक्स पे, वो सत्तर परसेंट गाली गलौज की भाषा में और किसी पर्सनल आदमी के बारे में।
हम्म। हाँ। गाली गलौज करके
अरे भाई, व्यक्तिगत आदमी की पसंद नापसंद को आप सार्वजनिक प्लेटफॉर्म पर गाली गलौज की भाषा में, उससे समाज को क्या मिलेगा,
को, कोई फायदा ही नहीं समाज को।
समाज को क्या फायदा मिलेगा? वो खाली अपनी रीच बढ़ाने के लिए, अरे भाई दूसरे को गाली देकर के आप अपना मतलब चल रहा है सब,
रीच बना बढ़ाने के लिए कुछ भी नहीं करना चाहिए युवाओं ने भी।
लेकिन उसको क्या करें, बेरोजगारी है ना।
क्या करें, बेरोजगार।
अगर आज ना,
हाँ, वही रोजगार अगर रहते बिजी रहते तो वो उसमें एक्स पे या ट्विटर पे अपना इंस्टा पे समय नहीं देंगे।
बिल्कुल जो लोग बिजी हैं वो तो उसका सकारात्मक फायदा उठा रहे हैं ना।
बिजी है। हम लोगों को समय नहीं मिल जाता मोबाइल देखने का, व्हाट्सएप देखने का। आप कभी
नहीं, आप काम करेंगे तो कहाँ आपके पास समय रहेगा। अब हम हमको अ, शाम को प्रोग्राम करना है, हम एक दूसरे जिले में जा रहे हैं, जब तक हम उसका इतिहास नहीं पढ़ेंगे, वहाँ की फसलों के बारे में नहीं जानेंगे, वहाँ सीटों के बारे में नहीं जानेंगे, पीछे कौन जीता लड़ा ये नहीं जाने, तो हम 45 मिनट का हमारा प्रोग्राम है वो हम दिखाएंगे क्या जनता को? हम ट्विटर पर पड़े रहेंगे तो उसमें हमको यवतमाल के बारे में क्या जानकारी मिलेगी?
क्या जानेंगे?
हम तो रिसर्च करेंगे, कुछ लोगों से बात करेंगे, कुछ उस, उ, अ, नेट पर पढ़ेंगे, कुछ नोट्स बनाएंगे, रास्ते भर कुछ पढ़ते लिखते जाएंगे, तब कुछ बोलेंगे ना। बोलना इतना आसान काम तो है नहीं, बोलने के लिए तो आपको कुछ पढ़ना पड़ेगा, और पढ़ने के लिए तो आपको किताबें हैं, नेट पर जाना पड़ेगा, इधर उधर चीजें।
बिल्कुल बिल्कुल बोलने के लिए
तो अब हम ट्विटर पे जाए तो क्या मिलेगा?
तो हमारे साथ साथ तो मजबूती है, लेकिन कुछ लोग ट्विटर ही उनका व्यवसाय है, उसी से उनका तो वो उसी पे अब प्रधानमंत्री मोदी, rahulgandhi, अरविंद केजरीवाल या फिल्मी एक्टर्स, पत्रकार, जो लोग सार्वजनिक जीवन में जिनको जनता से जुड़ने में जुड़ के फायदा है, तो वो तो अपना प्रमोशन कर रहे हैं।
व्यवसाय है। प्रमोशन कर रहे हैं।
अब एक बढ़िया ट्वीट कर दिया किसी हीरो ने तो तो लाखों लोगों तक उसका प्रचार पहुंच गया, जिसके लिए पहले उसको व्यवस्था करनी पड़ती थी, पीआर टीम रखनी पड़ती थी।
लाखों लोग
पहले फिल्म इंडस्ट्री में लोगों को अपना प्रचार प्रसार के लिए पीआर टीम रखनी, अब ट्विटर के जरिए आप पूरा मामला, एक फिल्म में आप काम कर रहे हैं, एक ट्रेलर डेढ़ मिनट का आपने इंटरेस्टिंग निकाला ट्विटर पर, लाखों लोगों तक पहुंच गया।
पीआर टीम रखना पड़ता था। लाख ओटीटी पे देख ले।
ओटी ओटीटी पर देखिए कितने लोगों को रोजगार मिल गया। वो तो उससे, लेकिन जो देख रहे हैं वो तो अपना बर्बाद कर रहे हैं।
बिल्कुल। तो दोस्तों, ये थे हमारे साथ में देश के जाने माने पत्रकार राजीव रंजन जी। पूरा देश इन्हें पहचानता है और इन्होंने आज खास करके WH NEWS को बहुत ही अपना कीमती समय दिया है। सर के पास में एक एक मिनट का जो है बहुत बड़ा नहीं सर है।
अरे ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, मेरे पास समय रहता है और मैंने आप जितना आपने कहा उससे ज्यादा समय दिया, तो इसलिए मेरे मेरे पास समय रहता, मुझे अब जाने,
बिल्कुल, धन्यवाद आपका सर, बहुत बढ़िया। मुझे तो लगा था कि सर मुझे समय देते या नहीं देते।
ऐसा कुछ नहीं है भाई, मैं मैं ऐसी स्थिति में हूं ही नहीं, क्यों नहीं समय दूंगा मैं। आप पत्रकार हैं, आप एक अच्छा काम कर रहे हैं, आप नागपूर में हैं इसलिए आप स्थानीय हो गए, मैं दिल्ली चला गया तो मैं राष्ट्रीय हो गया, बस इतना ही फर्क है। आप हो सकता था आप मेरी जगह दिल्ली जाते तो आप राष्ट्रीय हो जाते, मैं आपकी जगह नागपूर रहता।
बिल्कुल बिल्कुल सर, मैं भी सर की प्रेरणा लेके ही मैं मेरा काम करता हूँ, मैं फॉलो करता हूँ सर को और सर के हर वीडियो देखता हूँ और आप ही के जैसा मैं भी ग्राउंड रिपोर्ट करता हूँ सर, आप भी हमारा चैनल देख लीजिए।
बहुत thank you.
तो निश्चित रूप से दोस्तों, महाराष्ट्र का जो अभी चुनाव चल रहा है, महाराष्ट्र के चुनाव के लिए सर नागपूर में है, अभी यहाँ से यवतमाल जाएंगे, मुंबई तक चले जाएंगे और पूरा दौरा हमेशा चुनावी दौरा करते रहते हैं, आप तो देखते हैं। तो आज भी मैंने सर को समय मांगा और समय ने, सर ने मुझे कीमती समय भी दिया। निश्चित रूप से किसानों से सर मिले हैं, लाडली बहन का भी कुछ फायदा होगा, मगर किसान एक तरफ नाराज है और महाराष्ट्र के चुनाव में किसका पलड़ा भारी रहेगा, कहाँ से कौन चुनकर आएगा, ये अभी कहना तो मुश्किल है। वो 20 नवंबर को चुनाव है, आप पोलिंग बूथ पर अवश्य जाइए, अपना कीमती समय जो है वो निकाल दीजिए, क्योंकि भारतीय संविधान ने बहुत ही बड़ा अधिकार आपके पास में दिया है। वो कीमती जो अधिकार है, आप 20 नवंबर को पोलिंग बूथ पर जाइए, ईवीएम की बटन दबाइए, किसकी भी बटन दबाइए, हम वो कहेंगे नहीं, मगर वोटिंग का जो अधिकार है वो निभाइए। 23 नवंबर को महाराष्ट्र का निकाल आएगा, उसमें कौन बनेगा और कौन पार्टी चुनकर आएंगी 23 तारीख को पता चलेगा। 26 नवंबर को महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री।
कौन बनेगा वो अपने को दिखाई देगा। तब तक के लिए आप देखते रहिए WH NEWS, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार।